सिंग्रावली में प्राइवेट स्कूल एसोशियेशन ने अपनी विभिन निमागों को लेकर डिप्टी कलेक्टर को मुख्य मंत्री के नाम ग्यापन सौपा जिसमें उन्होंने कहा कि कोरोना की चलते स्कूल बंद है जिससे प्राइवेट स्कूल के सिछक भुखमरी की कगार पर आ गए हैं लेकिन शासन ने इन शिक्षकों के लिए अभी तक कोई मदद नहीं की है प्राइवेट स्कूल एसोशियेशन के अध्यष ऐश्वनी तिवारे ने डिप्टी कलेक्टर संपदा सराप को मुख्य के नाम ग्यापन सौपा ग्यापन में कहा गया है कि कोरोना माम हमारी वज़े से 7 माह से पराइवेट स्कूलों की घतिवी दिया पूरी तरह से बंद एैं प्राइवेट शिख्षक वा संचालाक बोक्मोरी की कगार पर पहूंच गए जबकि सभी तरे की कुछ ज़ाओं के साथ सरकार ने चालू कर दी है लेकिन अभी भी प्राइवेट स्कूल संचालकों के लिए कोई इस पस्ट दिशा निर्देश नहीं दिये गए साथ ही 2011-12 से अनिवार बाज शिक्षादिकार के तहट जो शासन से राशी आती थी वो भी नहीं दी गई है सरकार से मांग है कि प्राइवेट विद्यालों की प्राइवेटी टैक्स बिजली बिल पानी के बिल सहित ब्याच को माफ किया जाए तिवारी ने का अगर 15 दिन में मांगे नहीं मानी गई तो अमरन अंशन के साथ बढ़ा अंधुरन करने के लिए प्राइवेट स्कूल सोणके स्टेट का सभी स्पूलने प्राइवेड के dogOT से नकसलवादियों के गड़ ता जोपड़ी से महलों ता ठेलों से मेलों ता पकदंडियों से सडकों ता गाउं से शेहरों ता व्यापार से उद्योगों ता राजडीती से कूटनीती ता दखन न्यूज आपके हद्वा आप देख रहे हैं दखन न्यूज